राम राम जी एक है रूपी को और आर यू पी वाई रूपी कनिड़े के विच रहती है उनका परिचे यह है कि इंस्टाग्राम की स्टार है इंस्टापे जब बहुत पॉपलर हो गई तो उन्होंने कविताएं लिखने शुरू कर दी तो वह कविताओं के उनके किताब हिट हो गई हिट हो गई तो मैंने सुनाए 20-25 लाग कॉपियां बिग गई 25 भाशा में अनुवाद हो गया उनका जो सोशल मीडिया अकाउंट है प्रॉफाइल है वह उनके बारे में कहता है कि शी इन ऑथर पोयट आर्टिस्ट इलस्ट्रेटर परफॉर्मर और जो नहीं कहता वह एक न है तो तब उनका लेटिस्ट कारणामा यह है कि अमरीका के सदर प्रेजडेंट साहब ने वाइट हाउस में दीपावली आयोजन पर उनको आमंत्रित किया रूपीकौर को तो रूपीकौर ने कहा कि नहीं मैं आपके इस दिवाली निमंत्रन को खारिच करती हूं मैं नहीं आऊंगे क्यों क्योंकि आप इस्राइल का समर्थन कर रहे हैं और उन्हें उसकी दो पेज़ की चिठ्थे लिखिया ओपन लेटर सारी दुनिया में तो उस प्रेज़ेंट बाइडन दा इन्विटेशन जीड़ा सिगा उन्हों रिजेक्ट करता ओव बले बले भी वेरे गोड़ शागी कुड़ी तो सब बात ही है कि रूपीकौर ने दो पेज़ की चिठ्थी लिखिये और रूपीकौर की प्रॉब्लम यह है कि उन्होंने प्रेज़ेंट बाइडन और अमेरिकी प्रशासन को लताड़ा है कि जो फिलिस्तीन में जो कुछ इद्राइल कर रहा है और बच्चे महिलाएं सिविलियंस या वा अस्पतालों पर अमले रिफिजी कैम्प यही वो उसका मैं विरोध करती हूं और चुकि आप इद्राइल का समर्तन कर रहे हैं इसलिए मैं दिवाली मनाने आपके पास नहीं आउंगे मैं आपका दीपावली का निमंत्रन और स्विकार करती हूं तो मैंने तब वह चिट्टी बड़े ध्यान से पड़ी है और मैं आपको इस मैं आपको वह स्क्रीन शॉट दिखाऊंगा आप गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं तब दो पेज की चिट्टी है उसमें उन्होंने एक शब्द भी हमास के आतंकी हमले हमास नामक टेररिस्ट ग्रुप की आतंकी कारवाही जिसमें मासूम बच्चों की दुदुबुहे बच्चों की कि कितनी नर्ममता से कि उनको माबाप के सामने चोदा सो लोगों का सिविलियंस का जो की चुट्टी मना रहे थे और दो सो निन्यानवे तीन सो के आथ पास होस्टेज़ जो आज भी हमास के आतंकीयों के कबजे में है उसका कोई जिकर नहीं है रूपी को और अपने आपको मानवा धिकारवादी कहती है फैमिनिस्ट है वो जो महिलाएं उस साथ अक्टूबर के आतंकी हमले में मार दी गई उनकी सहानुभूती में एक शब्द भी नहीं बूला गया और इस अमास के इस आतंकी बरबर आतंकी हमले की कोई निंदा नहीं है दो बेज की चट्टी आप पड़ सकते है स्क्रीन शॉट मैं कोशिश करूंगा शेयर कर दूंगा हाँ उनको इस बात की बहुत चिंता है कि फिलिस्टीन में सिविलियन नागरिक मारे जा रहे हैं कि इसे कहते हैं दोगलापन कि आंपको फिलिस्टीनी नागरेकों की तो चिंता है कर börjar चीए बहुत अच्य बात है है फिलिस्टीन के जो सिविलियंग हैं कि जिसका जिनका इस उसे वाकाई कोई लेना निया और जो हमास के समर्थक पुलाए उनकी चिंता हंको भी है कि परंतु हमें वह उनकी भी चिंता है जिनको एक घंटे में एक छुटी वाले दिन छुटी मनाते हुए जिन नेरी मासूम आपनी निंके करेकों को मार दिया गया जिनके बच्चों को इंके सामने कतल किया गया एक बच्चे को ओवन में रहके ओवन को आन कर दिया गया और उसकी उस सामने ओवन पड़ा था जैसे जैसे वह वबन गरम हो रहा ता उसके चीखने के आवादे आरही थी और उसके सामने उसकी मां को दस वहशी दरिंदे इसकी एक शब्द भी निंदा नहीं किये रूपी को और ने हाँ उनको फिलिस्तिनी फिविलिंस की बहुत चनता है हमास के आतंकियों ने जो यहां अपने हेलमट में जो एक्षिन गोपरो कैमरा लगा के जो रॉव शूटिंग्स की है और जो उसको पूरे दुनिया को पूरे दुनिया के पत्रकारों को इसरैल की सरकार ने जखाया है उसकी कोई नेटा ने किय रुपीकॉर ने उनको फिलिस्तिनी सिविलिंस की पहुत चनता है क्योंकि इसराइल का जो सिविलियन जो मारा गया ना, नै नहीं, वो किसी धानुवोथी का पात्र नहीं है रुपीकॉर के लिए तर तीन किताबें हैं उनकी, she is an author, she is a poet, she is an artist, she is an illustrator, she is a performer, but she cannot spare one word in favor of the Israeli hostages, कि प्रतिसहान भूति का एक भी शब्द नहीं है, या हमास के आतंक के निंदा के लिए उस बिचारी के शब्द खत्म हो जाते हैं, वैस्ची बहुत अच्छी वाजिवा बले बले कराती है साधी कुडी ने, इतनी अच्छी पोएट है, कव्यत्त्री है, एक तो ये बात गौर करने वाली है, एक दूसरी बात, रुपी कौर जी, प्रेजड़न्ट बाइडन के प्रशासन ने आपको वाइट हाउस में जीपावली मनाने के लिए आमंतरित किया, आपने मना कर दिया, मेरे एक सवाल है उसका जवाब देजिए, अगर जो बाइडन अपने वाइट हाउस में गुर्पुरव मना रहा है, मनाता, अगर उसका इन्वेटेशन आपको आता, तो आपका गुर्पुरव में जाने देवी मना कर देती, दिवाली तो आपने मना कर दी, इसका जवाब आपको देना चाहिए, इस प्रश्ण का 15 से निकल 20 साल होगे मुझे, और वैसे मेरा जुड़ाव तो बहुत पुराना है पंजाब से, हर दिवावली पर ही एक बात सुनता हूं, कोई भी मैटर हो, कोई एजिटेशन हो, कोई किसी को भी कोई समस्या हो, हमारी मांगे नहीं पूरी होगी, हमारी पलानी चीज की उन् मनाएंगे, भाया यह तुम्हारी दिपावली ही हमेशा क्यों काली मत्ती है, मैंने तो आज तक कभी नहीं सुना पंजाब में, कि फलाना गुरुपरुप भी हम काला मनाएंगे, अभी गुरुनानक देव जी का प्रकाश उत्त्रवार है, यह दिवाली ही आप लोग काली क् हो, हमने तो आज तक कभी नहीं का कि हम प्रकाश उत्त्रव नहीं मनाएंगे, या प्रकाश उत्त्रव मनाएंगे तो काला मनाएंगे, उस दिन हम धिये नहीं जिलाएंगे, या हम प्रकाश नहीं करेंगे, अगर को यह था करेंगे, मैं तो बहुत होड़ दूँगा, कि तर अधेरा उत्सव कैसे मना सकते हैं आप हर बार दिवाली काली कर दिते हैं चक्कर क्या है वही है आपको हमारी है हमारी रिलिजियस फिलिंग्स का कोई वैलियू नहीं है कि जब आप अपनी थार्ड क्लास पॉलिटिक्स में हिंदू के सबसे महतुपूर्ण पर्व के साथ पॉलिटिक्स करने लगते हैं हर बार आप कहते हैं काली काली दिवाली मनाओ कि दिवाली आती है तो आप लोगों वाइध़ है चारे यार इसमें तो बहुत जादा नाइस प्राइशन होता है अद्यास हम भी आपी श्रावाज के लोग है इस एक कुछ तो सोचना चाहिए बहुत संख्यक समाज की भी फीलिंग्स होती हैं उसका भी ध्यान रखिए एक तीसरा इश्यू आप आप बाइडेन प्रशाथन का इसलिए विरोध कर रहे हैं कि वह इसराइल का समर्थन कर रहा है और आप लोग रुपी को और आप उन लोगों का समर्थन कर रहे हैं मुझे तो एकी बात याद है कि आप उन लोगों का समर्थन कर रही हैं जिन्हों ने आपके गुरुओं को जलते तवे पर बठाया उनके बच्चों को साथ साल और नौ साल के बच्चों को साभजादों को जिसंदा दिवार में चिनवा दिया उनकी चाती पे चड़के जिनकी गर्दने जबह की गई हमारे गुरू के चार बच्चे एक पखवाड़े की भीतर पूरा परिवार उनका खतम हो गया, मां खतम हो गई, बच्चे खतम हो गए और जिन लोगों ने यह अत्याचार किये थे हमारे युद्धाओं को, हमारे भाईयों को यहां पीच से आरे से जिन लोगों ने काटा आज आप उनके समर्थन में खड़े हैं, और दिवाली का विरोध कर रहे हैं, आपको इन बातों पर भी गोर करना चाहिए, जो कौम, जो नसलें, अपना इतिहास इतनी चल्दी भूला देती हैं, मतलब आप सिर्फ तीन सो सालों में, अपना इतिहास भूला गई, तीन सो साल म आपको सब कुछ भूल गया, और आज आप उन्हीं जरंदों, उन्हीं वहशियों के समर्थन में खड़ी हैं, जिन्हों ने हमारे साथ साल के बच्चों को आज से साले तीन सो साल पहले जिन्दा दिवार में दफना दिया, और आज भी वो कौम, दुद मुहें बच्चों को ओवन में जला रही है, पॉइंट ब्लैंक रेंज पे गोलिया मार रही है, मावाब के सामने आठ महिने के बच्चे को, वो कौम जो कि आज भी एक एक डेड़ डेड़ साल के बच्चों को मुर्गों की तरह पिंजलों में बंद करती हैं, और उसका वीडियो पूरे विश्र से कट जाती है न, वो बिना जड़ का पेड़ होती है, आधी नहीं, जड़ासी हवा में लड़क जाता है वो पेड़, अपनी जड़ों से मत कटिये, यह होली दिपावली आपके भी पर्व हैं, आपके भी त्योहार हैं, उनका सम्मान करना ठीकिए, और अपने गुरूं की शहादत को मत भूलिए, आज इस वीडियो से एक बात और याद दिला देना चाहता हूँ, मैंने पिछले 5-7 साल पहले, मुझे मेरे एक मित्र ने बताया, कि आज से कुछ 10-20-30 साल पहले तक, यह जो शहीदी पखवाड़ा आता है न, डिसम्बर के जो, थर्ड वीक में, ज इस पखवाड़े के अंदर, 15 दिनों के अंदर, दशम पिता, दशम गुरू, गुरुगोविन सिंग जी के चारों बच्चे, जिन्होंने धर्म के लिए बलेदान किया था, तो उस पखवाड़े में पंजाब के लोग भूमी शेयन करते हैं, बिस तर पे नहीं सोते हैं, प परहिंद के किले में कैद कर लिया था, तो उन्होंने बेहद ठंडी, दो या तीन राते हैं, उस ठंडी बर्जों में काटी थी, जहां नीचे बिछाने के लिए कोई कपड़ा भी नहीं था, वो अपनी दादी के साथ, दूर रात महां रहे थे, तीन रात शायद, फिर तीस नहीं तो दिवार में चिनवा दिये जाओगे, तो नहीं भला धर्म के लिए ये जान हादिर है, धर्म नहीं छोड़ा था, तो उन बच्चों ने और माता गुजरी ने जो ठंडी रातें उस बुर्ज में बिताई थी ना, उस बलिदान को याद करने के लिए, पंजाब का स समाज या हम लोग 15 दिन तक जमीन पर सूते हैं, ठे, पर पंजाब ने, खास्तर पर सिक समाज ने, इस परंपरा को भुला दिया, और मैंने देखा, यहां तो पूरा का पूरा पंजाब जो है, सिर्पे गलासियां रखके नाच रहा है, और क्रिस्मस मना रहा है 25 तारी को, 25 स्कूल है, जो की सिखों की बहुत बड़ी संस्था है, बड़ी कटर सिखी संस्था है, वो उस बखवारे में अपना एनूल फंक्शन मनाती है, वहां गिद्दे डाले जाते हैं, वहां पुशियां मनाई जाती हैं, वहां लड़ियां लगाई जाते हैं, प्रोग्राम होते ह तो मैंने सब एक Facebook पोस्ट लिखी थी वो पूरे वर्ल्ड में पड़ी थी Facebook पोस्ट थी मैंने सबसे पहले वैंने कि मैं साथ दिन तक जमीन पर सोऊंगा तो मैंने अब ठंडे फर्श पर तो सोना सब्सक्राइब नहीं पाया मेरी इतनी विल पावर नहीं है मझे पर मैंने साथ दिन भूमिश हैं किया था और वो फोटो मैंने सोशल मेडिया पर डाली थी तो मेरी मेरे को देखा देखी और बहुत स भी आई थी उसके बाद वो वीडियो ना पूरे वो मेरी पोस्ट पूरे पंजाब में और जहां भी हिंदू सिक्डायस पोरा है विदेश में वहां वो पोस्ट बहुत ज़्यादा पॉपलरी थी और बहुत साले बहुत सारे लोगों ने रेलाइस किया कि नहीं आर यह बात करते हैं और यह है असली हिंदू सिक भाईचारा हुपी कोर जी कि मैं आप से गुजारिश कर रहा हुँ जरा इन बातों पर ध्यान दीजेगा और अगर आप वाकई सोशल मीडिया इंफुलेंसर हैं तो अपने समाज को अपने लोगों को प्रेरिस कीजिए कि वो शहीदी प सो जमीन पे पर कम से कम कोई सेलिबरेशन तो मत करो सिर्फ पे गिलासियां रखके शराबें रखके नाचो तो मत कम से कम शहीदी पख़वारा मनाओ आज की लिए इस वीडियो में इतना ही अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं तैंक यू बेरे मुच